हाय यूट्यूब फैमिली, आप सब कैसे हैं गाइस? आज हम एक गाइस प्लाजो डिज़ाइनर, ठीक है, डिज़ाइन क्रिएट करना चाह रहे हैं गाइस। जो इसकी टोटल लेंथ है वो फाइव इंचज़ फोर पॉइंट है, ठीक है, ये देख सकते हैं फाइव इंचज़ फोर पॉइंट, ठीक है। तो गाइस जो इसकी लेंथ है वो, इसकी जो सी लेंथ है गाइस वो ट्वेंटी टू इंचज़ है, ये देख सकते हैं गाइस, ठीक है। इसको हम फोल्ड करेंगे, ठीक है, ये टू फोल्ड है, ठीक है, ये देखें इसको हम ऐसे फोल्ड करेंगे, ठीक है। जितना आपका ट्राउज़र हो उसके अकॉर्डिंग आप चौड़ाई उसकी ले सकते हैं, ठीक है। तो ऐसे गाइस हमने इसको फोल्ड कर लिया। गाइस पहले हम पेपर पे पैटर्न रेडी करेंगे, तो फिर हम ये देख सकते हैं गाइस, ये पेपर पे हम पैटर्न रेडी करेंगे तो आपको बताएंगे कि कैसे आप पैटर्न रेडी करें, उसके अकॉर्डिंग आप फ्यूजिंग पे पेस्ट करके बहुत इजी से आपका डिज़ाइन क्रिएट हो सकता है। गाइस वन इंचज़ हमने ले लिया और वन इंचज़ ही गाइस इसकी चौड़ाई है, लंबाई भी वन इंचज़ और एंड इसकी चौड़ाई भी वन इंचज़। ये देख सकते हैं गाइस। तो यहाँ से आपने एक तिरछी लाइन लगा लेनी है, ठीक है, यहाँ से आपने गुलाई कर देनी है, ठीक है। ये देखिए जैसे मैं आपको करके दिखा रही हूँ ऐसे ही गाइस आपने शेप ड्रॉ कर लेनी है। तो गाइस ये देखें अब आपने सिंपल इसको सीज़र के साथ कटिंग कर देना। ये देखिए गाइस ये रेडी हो गया, ठीक है, ये देख सकते हैं आप वन इंचज़ चौड़ाई एंड वन इंचज़ लंबाई, ऐसे आपने रेडी कर लेना एक पैटर्न।
गाइस अब हम दूसरा पैटर्न भी ऐसे ही रेडी करेंगे। पहले हम एक स्ट्रेट लाइन लगाएंगे, ठीक है। गाइस जो इसकी हमने लेंथ है वो 1.5 इंचेस ली है, ये देख सकते हैं आप, 1.5 इंचेस ली है। जिसकी लेंथ है हमने 1.5 इंचेस ली है। और गाइस इसको एक लीफ की शेप में ड्रॉ कर देंगे, ठीक है। जैसे मैं आपको करके दिखा रही हूँ ऐसे ही आपने ड्रॉ कर लेना और पैटर्न को रेडी कर लेना और सिंपल आपने इसको cutting कर देना। तो गाइस ये देखिए दूसरा सैंपल भी हम तैयार कर लेंगे, ठीक है। स्ट्रेट लाइन लगाएंगे और वन इंचज़, ठीक है, चौड़ाई एंड वन इंचज़ ही लंबाई, वन इंचज़ चौड़ाई, वन इंचज़ लंबाई, ठीक है। इसको हमने ऐसे स्क्वायर की शेप में दे देना, ठीक है। ये देख सकते हैं आप, ये देखिए स्क्वायर की शेप में आपने इसको दे देना, तिरछी लाइन लगा देनी है, ठीक है। सिंपल आपने गाइस इसको cutting कर लेना। ओवरऑल गाइस तीन पैटर्न हमारे रेडी हो गए। इसके अकॉर्डिंग गाइस हम डिज़ाइन क्रिएट करेंगे। अगर गाइस आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें किस चीज़ की ना समझ आई हो तो गाइस प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe कर दें और ऑल पे भी क्लिक कर दें, क्योंकि जब भी हम अच्छी वीडियो बनाए उसका लिंक आप तक ज़रूर पहुंचे। तो गाइस ये देखिए ये फ्यूजिंग है हमारे पास, ठीक है। ये देखिए गाइस जो इसकी लेंथ है, ठीक है, हम हाफ इंच इसका मार्जिन छोड़ देंगे, एक्स्ट्रा मार्जिन होता है, ठीक है, ये कपड़े को फोल्ड करने के लिए, ठीक है। एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर देंगे क्योंकि जब आप स्टिच करें तो आपके लिए आसानी हो, ठीक है। कोशिश की है कि आसान से आसान और इजी से इजी तरीके से आपको सिखाया जाए। तो गाइस अभी तक आपने मेरा चैनल subscribe नहीं किया तो मेरे चैनल को subscribe कर दे और लाइक कर दे और इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।
ये देखिए गाइस, एक स्ट्रेट लाइन लगा ली है। तो आपने नीचे से इक्वल करके ना उसके लिए भी एक स्ट्रेट लाइन लगा देनी है कि जितना आपका cutting का मार्जिन हो वो लाइन में कवर हो जाए। ये देखिए गाइस, वो जो हमने पैटर्न को cutting किया इसको हम फोल्ड करेंगे, इक्वल बैलेंस पे रखेंगे गाइस। तो ये देख सकते हैं जैसे मैं आपको दिखा, ऐसे ही आपने गाइस रेडी कर लेना, ठीक है। ये देखें पेन की हेल्प से हम इसको ड्रॉ कर देंगे, ये देख सकते हैं। तो गाइस जैसे मैं आपको करके दिखा रही हूँ तो ऐसे ही आपने सारे डिज़ाइन को ड्रॉ कर लेना है। ये देखें अब हम लीफ को वैसे ही अकॉर्डिंग, ठीक है, उसको हमने फोल्ड करके किया था ड्रॉ, इसको हम खोल के ड्रॉ करेंगे, ठीक है, इसको हम खोल के ड्रॉ करेंगे। क्योंकि गाइस वो पहला नंबर वाला था ना, उसको हमने फोल्ड इसलिए किया है क्योंकि फ्यूजिंग भी फोल्ड थी, ठीक है, इसको हम खोल के करेंगे। तो ये देखिए ट्रायंगल हमने काटा गाइस, इसको भी हम ऐसे ही खोल के ड्रॉ करेंगे। जैसे मैं आपको करके दिखा रही हूँ ऐसे आपने गाइस ड्रॉ कर लेना। अगर आपको वीडियो मेरी अच्छी लगी है तो गाइस मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करें। गाइस ये देखिए ओवरऑल हमारा डिज़ाइन रेडी हो गया। तो अब आपने इसको सिंपल cutting कर देना, ठीक है। ये आप देख सकते हैं गाइस कितना खूबसूरत और नीटनेस से बनेगा, ठीक है। देखिए ये डिज़ाइन हमने ड्रॉ कर लिया। तो आप इसको सिंपल cutting कर दें। पहले हम इसका जो सा एक्स्ट्रा हमने फैब्रिक था ना फ्यूजिंग का, उसको हम cutting करेंगे, जो हमने एक एक्स्ट्रा लाइन ड्रॉ की थी, ठीक है। उसके बाद गाइस ये देखें हम अपने कट वर्क को cutting करेंगे। जैसे आपने हमने निशान लगाए हैं पेन के, उसी के अकॉर्डिंग ही गाइस हम cutting करेंगे। देखिए आपको cutting करके दिखा रहे हैं, ऐसे ही गाइस आपने cutting कर लेना। अगर गाइस आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को ज़रूर subscribe कर दें और लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करें। गाइस ये देखिए ओवरऑल हमारी cutting हो गई है। एक पैटर्न रह गया, उसको भी हम cutting कर लेंगे। ऐसे गाइस आपने जो डिज़ाइन आप रेडी करेंगे उसको आपने ऐसे ही cutting कर लेना है। गाइस ये देखिए हमारा डिज़ाइन रेडी हो गया। ये देखिए कितनी खूबसूरती से और नीटनेस से हमारी डिज़ाइन रेडी हो गया। इसको गाइस हमने कपड़े पे पेस्ट कर लेना। ठीक है, ये देखिए कितना खूबसूरत कट वर्क रेडी हुआ है, कितना नीटनेस से गाइस ये कट वर्क रेडी हुआ है। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को subscribe कर दें और ज़्यादा से ज़्यादा इसको लाइक करें, शेयर करें। ये देखिए इसको कपड़े पे हम पेस्ट कर लेंगे गाइस। दोनों कपड़ों पे आपने इसको पेस्ट कर लेना है। मैं आपको एक पे पेस्ट करके दिखाऊंगी, ठीक है। तो गाइस इसको सिंपल आपने कपड़े पे पेस्ट कर लेना है, ठीक है। ये देखें ये नीचे से जो सा एक्स्ट्रा कपड़ा बचा ना, इसको आपने सिलाई लगा देनी है। ऐसे गाइस आपने इस कपड़े पे पेस्ट कर लेना। गाइस ये देखिए जो आयरन के साथ इसको हम बेंड कर रहे हैं, इसके ऊपर आपने लगा लेनी है सिंपल सिलाई। ठीक है, दोनों को आपने सिलाई लगा के रेडी कर लेना है। ठीक है, जैसे इसको हमने फ्यूजिंग से ज्वाइंट किया है, दूसरी पट्टी को भी आपने ऐसे ज्वाइंट कर लेना है। गाइस एक्स्ट्रा कपड़े को काट देना, वन वन इंचज़ बस रख लेना है, हाफ इंचज़ वन इंचज़ जो हमारा सिलाई में मार्जिन कवर हो जाए। ठीक है, ऐसे ही दूसरा आपने रेडी कर लेना। गाइस ये देखिए हमारी पट्टियाँ बन के रेडी हो गई है। तो गाइस देख सकते हैं आप, इसी के अकॉर्डिंग आपने दोनों को रेडी कर लेना और ऐसे कपड़े को आपने पेस्ट कर देना। ठीक है, इसका भी सेंटर होना चाहिए गाइस, इसका भी सेंटर होना चाहिए, इसका भी सेंटर होना चाहिए। अगर आपने प्लाजो स्टिच किया तो प्लाजो का भी सेंटर होना चाहिए। अगर आप ट्राउज़र का ये डिज़ाइन बना रहे हैं तो ट्राउज़र का भी सेंटर होना चाहिए। गाइस आप इसको ट्राउज़र पे, प्लाजो पे और गाइस कमीज़ के फ्रंट पे, बाजू पे, बहुत सारी डिफरेंट जगहों पे, ठीक है, कपड़े पे आप इस ये डिज़ाइन को रेडी कर सकते हैं। ठीक है, स्लीव्स पे, ठीक है, जहाँ पे आपको मुनासिब लगे, बेस्ट लगे, आप वहाँ पे ये डिज़ाइन को रेडी कर सकते हैं। ठीक है, जैसे मैं आपको करके दिखाऊंगी सिलाई, वैसे उसी के अकॉर्डिंग गाइस आपने stitching कर लेनी है। ठीक है, जैसे मैं आपको करके दिखा रही हूँ, ठीक है, ऐसे ही आपने कर लेनी है। तो गाइस अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करें।
गाइस के देखिए जो हमने गाइस पैटर्न को cutting किया था ना, जो हमारे फ्यूजिंग के डिज़ाइन है, उसके साइड साइड पे आपने सिलाई लगानी है। जहाँ जहाँ पे जिस शेप में हमने गाइस फ्यूजिंग cutting की है, उसी शेप में गाइस आपने सिलाई लगानी है। छोटी छोटी टिप्स होती है जो बिगनर्स है, जैसे मैं बता रही हूँ कि जो फ्यूजिंग की शेप आपने cutting की उसके साइड साइड पे ही आपने सिलाई लगानी है, तो बहुत नीटनेस से आपका डिज़ाइन बन के रेडी होगा। तो गाइस जैसे मैं आपको करके दिखा रही हूँ, ऐसे ही आपने ओवरऑल सिलाई लगा के अपने डिज़ाइन को रेडी कर लेना है।
ये देख सकते हैं गाइस हमने ओवरऑल गाइस अपने डिज़ाइन को स्टिच कर लिया है। जो कट वर्क था उसके साइड पे, ठीक है, सिलाई लगा लेनी है। सिलाई लगा के गाइस ये देखें सिलाई जब ओवरऑल लग जाएगी, ये देखें हमारी सिलाई लग चुकी है। तो गाइस हम एक्स्ट्रा कपड़े को cutting कर देंगे। गाइस ये देख सकते हैं जो एक्स्ट्रा कपड़ा उसको आप cutting कर दें, ठीक है। ये हम करके दिखा रहे हैं आपको। एक्स्ट्रा कपड़े को आपने cutting कर देना है और जो इसके सेंटर्स हैं उसके साइड्स पे गाइस आपने टुक लगा देना है। टुक लगाने का बेनिफिट ये होता है कि जब आप कपड़े को टर्न करें तो उसमें झोल वगैरह कोई ना हो, ठीक है। तो आप कपड़े एक्स्ट्रा कपड़े को cutting कर दें, उसमें टुक्स लगा दें गाइस। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और subscribe करें ज़्यादा से ज़्यादा गाइस। अभी अगर अभी तक गाइस आपने वीडियो देख ली है तो मेरे चैनल को subscribe नहीं किया तो प्लीज़ गाइस मेरे चैनल को subscribe कर दें और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक भी कर दें। गाइस ये देखिए एक्स्ट्रा कपड़े को आपने cutting कर ली है, हमने cutting कर ली और टुक्स लगा दिए हैं, लगा देना। ये देखिए गाइस जैसे मैं आपको टुक्स लगा के दिखा रही हूँ, ओवरऑल आपने टुक्स लगा के रेडी इसको कर लेना, ठीक है। टुक्स लगाने का ये बेनिफिट होता है जब इस, आप इसको टर्न करेंगे, ठीक है, तो इसमें कोई झोल वगैरह नहीं आएगा, बहुत नीटनेस से आपका डिज़ाइन बन के रेडी होगा। तो ओवरऑल गाइस आपने सारे टुक्स लगा लेने हैं, दोनों साइड पे आपने टुक्स लगा लेने हैं गाइस। जैसे आपको टुक्स लगा के दिखा रहा है ऐसे गाइस आपने टुक्स लगा लेने हैं।
गाइस ये देखिए ओवरऑल हमारे टुक्स लग गए हैं तो हमने कपड़े को टर्न कर देना। देखिए जैसे मैं आपको कपड़े को टर्न करके दिखा रही हूँ, ऐसे ही ओवरऑल अपने कपड़े को टर्न कर लेना। गाइस ये देखिए कपड़े को हमने टर्न कर लिया और ये गाइस आपने सीज़र से किसी भी नुकीली चीज़ों से इसके कॉर्नर्स जो है ना इक्वल कर लेना, निकाल लेना, ठीक है। थोड़ी सी शेप्स को देना, ज़्यादा इसको खींचा खचाई नहीं करनी, मतलब सीज़र को आपने ज़्यादा पुश नहीं करना, कपड़ा फट भी सकता है। हल्के और मुलायम हाथों से आपने हल्का हल्का इसको ऐसे करना है, ठीक है। इसकी शेप को थोड़ा इन्हेंस करना है, ठीक है। तो गाइज़ अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो गाइज़ अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो गाइज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दें और गाइज़ इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। ये देखिए ओवरऑल आपने सीज़र से ऐसे इसको इक्वल कर लेना, ठीक है। ये देखिए कितना खूबसूरत गाइस, ये देखिए कितना प्यारा डिज़ाइन बन के रेडी हुआ है। ये देख सकते हैं आप गाइस कितना प्यारा रेडी हुआ है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और guys thank you for watching. अगली वीडियो में मिलेंगे, खुदा हाफिज़। इसको आपने तरपाई कर देना, सिंपल इसको तरपाई कर देना। ये देख सकते हैं कितना खूबसूरत गाइस डिज़ाइन बन के रेडी हुआ है, ठीक है। Overall look. Thank you for watching, खुदा हाफिज़। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें।